Good morning students, today we are going to read Mr. Kumar shop हम Mr. Kumar की जो शोप है, ये poem का निम में बिटा हम लीट करेगे इसको इन Mr. Kumar shop you can get Mr. Kumar की जो शोप है, आप उसमें ले सकते हैं क्या-क्या Bundles of tape, bundles होता बिटा, गथा, bundles tape के गथे ले सकते हैं काफी सारे bundles रखे गए हैं, ठीके, bundles of rope, रोप होती है, रसियों के bundles रखे गए हैं, packets of pins, जो होती हैं, ठीके, स्कूलों में जो कुछ display board पे कुछ チャンネル, कि जो चैने, पिनों के जाती है उनके ठीके, पैकेडियों के टीक्रातिक, रखे गए हैं, यहां के केक्स पैसिस पहर साबुन, साबूने के जो होती हैं कि काफी सारे याहाँ पर केक्स, यहां बगगडरा हैं, नेक्स पैसिज में टीन से लिखे हैं लेकट स्विवाशत यहां पर रखी गई है Jars of sweets sweets के जो मर्त्बान रखे गये जार में यूंज मर्तबावाई 54 एंद क्रेंट काफी सारी चाइस रखे गाई है पेंट कुर्ण्स रखे गे हैं में STAN कॉसर्स लीज कॉपır में आपर कोई थाल बड़ा सा या पात्रे कुछ ऐसा होता है ठीक है ज्यक्राइब प्लेट और प्लेट भी रखे गए है और प्लेट पिया पर रखे गए है नेक्स से माबलस और क्या क्या क्छलने के भी हैं काफी शमाने पर इसे चांचे बस गिखते हैं वह वाले कंचे सवग knya태ak में Key कि रखे गई हैं k बेप और डिफरिंग डिफरन कलर की जो online यो इसे य हैं यह पर डिफरेंट डिफरन contradict कलर की जो 1000 रखी गई आ फ्रिजबी प्रीजबी जबना सी और यहां पर रखी गई है लास्थपी stimulus प्लास्टेक यहां पर रखी गई है जो लट्टु फिरकी जो गुमा कर खेल जाता है लकडियू की बने हुए टोप्स जो हैं यहां पर रखे गए हैं and boxes and boxes और बहुत सारे boxes रखे गए हैं कि इसके lollipops खाने के लिए जो बच्चों की जो items होते हैं lollipops के उसके रखे गए है so read this poem अच्छे से आप इसको read करेंगे यहां पर आपके exercise A है poem की organize the thing that you can get at Mr. Kumar shop in this table आपको यहां पर कुछ categories by divide किया गया है first category है things to use in the house house के अंदर यूज करने के लिए जो भी मिस्टर कुमार की शोप में जो भी समान है आपको यहां पर arrange करना है cup, saucer, jug, plates, rope, soap परसी हो जाएंगे things to use at school स्कूल में जो यूज करते हैं जिसे tape, prints, bottle of ink, books, pens, crayons, prints यहां पर इंच करेंगे पूड के items आप यहां पर आइट कर देंगे jam, sweets, lime juice, lollipops और बाकी जो बच गया है खेलने के लिए जो भी समान है यहां पर आप राइट कर देंगे marbles, visas, color balls, frisbees, dolls, plastic animals, wooden topsies नेक्स एक्सराइज एक्सराइज बी यहां पर आपको एक एक्सराइज के लिए space दे रखा है आप इसमें या तो कोई picture आप अपने कोई shop की picture आप create करना चाहे, picture draw करना चाहें वो कर सकते हैं या कोई आप short poem है उसके बारे में कुछ लिखना चाहें, it's up to you, यह आपके उपर आप जो भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, okay, read this poem, अच्छे से read कीजेगा और exercise को फिल कीजेगा now read the hard words, hard words है Mr. Kumar की shop के जो poem है, इसके hard words है बेटा कुछ, bundles, number second packets, number third crayons, fourth है saucers, five है marbles, six है whistles, seven है frisbees, and eight है wooden, okay, learn this hard words also, thank you बेटा